वीवो प्रो कवर्ट डी सीजन 6 में 12 टीमें पार्टिसिपेट करने वाली है और इस वीडियो में मैं आपको उन 12 टीमों के कैप्टन का नाम बताने वाला हूँ तो आप कै कीजिए बस सुरू से लेके अंदक इस वीडियो को देखते रहिए नो टीमों के कैप्टन ओफिसेली कनफॉर्म है और मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ पर मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ तो इन टीमों का कैप्टन ओफिसेली कनफॉर्म है और मैं आपको पहले बता चुका हूँ और मैं आपको बता दू यह सब ऑफिसेली कनफॉर्म है इसमें आपकोई चेंजस नहीं होने वाले हैं तो जैसा मैंने अपने प्रिव्यूर्स वीडियो में बताया था कि तीन टीम के कैप्टन अभी भी बचे हुए है पटना पाइरेट्स बैंगलूडू बूल्स और तेल्गू टाइटल्स तो मैं आपको बता दू एक और टीम है जिसका ओफिसेली कनफॉर्म हो चुका है उस टीम का नाम है बैंगलूडू बूल्स और उनके कैप्टन रहीत कुमार आप इस पिक में देख सकते हो आपको पाइरेट्स और तेल्गू टाइटल्स तो मैं आपको बता दू कि यार अभी तक कोई ओफिसेल कनफर्मेशन नहीं आए इन दोनों टीमों का पर आप मेरे पर 95 परसेंट भरोसा कर सकते हो 5 परसेंट मत करो क्योंकि यार कभी भी कुछ भी चीज पलट सकते हैं क्योंकि मैंन आज अबुजर मिगानी से पूछा कि तेल्गू टाइटल्स का कैप्टन कौन होने वाला है तो उन्हों ने मुझे रिप्लाइ करके बताया विशाल भारदवाज भले आप लोग के लिए सौकिंग है पर उन्होंने मुझे बताया तो मुझे भी लगता है विशाल भारदव का और जैसे गुजराप ने एक यॉंग प्लेयर को बनाया वैसे ही तेलगू ने भी इनको बना दिया है कैप्टन तो बहुत तरही टीमों ने सौक दिया है देख देखकर मतलब किसी टीम ने चेंज किया तो हमने भी चेंज कर दिया ऐसी बात हो गई है इस बार तो हां मतलब बुजर मेगानी ने मेरे को बताया तो सायद तेलगू टाइड़ चेंज कर दे क्योंकि अभी तक ऑफिजल कंफरमेशन नहीं आया है और मैंने उसे पूछा कि ऑफिजल कंफरमेशन कब आएगा मतलब क्यों नहीं आया है तो उन्होंने बोला मुझे अभी नहीं पता पर आ जाएगा तो उन्होंने बोला जल्दी ही आने वाला है पोस्ट रेडी हो जाओ मतलब उन्होंने तो मतलब पूरे सियोर बोला तो यहां पर आप 100% मान सकते हो कि परदीप नर्वाली कैप्टन होने वाले हैं पटना पायट्स का और विसाल पे मुझे थोड़ा सा डाउट है पर फिर भी अगर जब ऑफिसली कनफर्म होगा तो मैं आपको बता दूँगा अभी आप 95% रखो की विसाल भरतवाजी कैप्टन होने वाले हैं तो यह सारे कैप्टन होने वाले हैं 12 टीमों के तो बस रेट यह वीडियो आई होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो और आपको कुछ नहीं करना बस अगली वीडियो के लिए वेट करना है